hello friends, कैसे हैं आप? आशा करती हूँ सब लोग अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम जानेंगे कि आप कोई भी abortion pills ले रहे हैं तो महिलाओं के मन में काफ़ी सारे सवाल होते हैं, इसी के जवाब देने वाली हूँ आज इस वीडियो में। मान लीजिए आपने कोई भी abortion pills ली, उसमें 5 tablet होती हैं, एक मिफेप्रिस्टोन होती है और 4 मिसोप्रोस्टल होती है। मिफेप्रिस्टोन हम बड़ी वाली tablet को बोलते हैं जो कि सिंगल डोज होता है, और 4 मिसोप्रोस्टल होती है जो कि एक जैसे दिखाई देती है, वो चारों सेम होती है। आ, जब भी आप पहली tablet लेते हैं तो कई बार महिलाओं को पहली tablet लेने के बाद भी पीरियड शुरू हो जाते हैं। तो महिलाओं का ये सवाल होता है कि मैम हमने पहली tablet ली, उसके बाद हमें काफ़ी तेज़ ब्लीडिंग होने लगी है, तो क्या आगे की tablet हमें लेनी चाहिए? तो हाँ, जब भी डॉक्टर ने जैसे भी आपको बताया है, जिस समय पे बताया है, अगर पहली tablet लेने से भी आपको ब्लीडिंग हो रही है तो ऐसी कंडीशन में आपको आपका दूसरा डोज भी लेना है और तीसरा डोज भी लेना है। दूसरा डोज और तीसरा डोज कौन सा रहेगा हमारा कि उसमें 5 tablet होती है, तो पहला डोज यानी कि सिंगल tablet हो गई, और जो 4 छोटी tablet है वो हम दो दो करके एक एक साथ लेते हैं, तो दूसरा और तीसरा डोज हम इसको बोलते हैं। अभी मान लीजिए कई पेशेंट का सवाल ये भी होता है कि मैम हमने पहले ली, ब्लीडिंग शुरू नहीं हुई, पर हमने दूसरा डोज लिया यानी कि आगे की 2 tablet ली, पीरियड शुरू हो गए, ब्लीडिंग अच्छी खासी हो रही है, तो हम आगे की 2 tablet छोड़ दे या ले? तो तब भी मेरा जवाब होता है कि नहीं, आपको जिस समय पर डॉक्टर ने बोला है उस समय पर आपको दोनों tablet आगे की यानी कि थर्ड डोज भी आपको लेना है। क्यों? क्योंकि अगर आप इनकम्प्लीट टैबलेट्स लेंगे, अगर आप कोर्स कंप्लीट नहीं करेंगे, तो ऐसी कंडीशन में हमें इनकम्प्लीट एबॉर्शन का प्रॉब्लम हो सकता है, या आपको बच्चे के कुछ अंश आपकी बच्चेदानी के अंदर रह सकते हैं, जिसको हम नॉर्मली बोलेंगे इनकम्प्लीट एबॉर्शन। तो अगर आपको इनकम्प्लीट एबॉर्शन से बचना है और अगर आप नहीं चाहते कि मेरी ब्लीडिंग काफ़ी लंबे समय तक चले, तो आपको पूरा ये जो 5 tablet होती हैं, 5 गोलियां होती हैं, इनको कंप्लीट करना रहता है जैसे जैसे डॉक्टर ने बताया है। क्योंकि इन 5 गोलियों को हम कई तरह से ले सकते हैं, जैसे कि हम 12-12 घंटे के अंतर से भी ले सकते हैं, हम 24-24 घंटे के अंतर से भी ले सकते हैं, 36 घंटे के बाद भी ले सकते हैं, 48 घंटे के बाद भी ले सकते हैं, या फिर कई पेशेंट ऐसे भी लेते हैं, एक tablet आज ले ली, फिर कल एक सुबह एक शाम, एक सुबह एक शाम, ऐसे करके भी लेते हैं। तो ये हर एक पेशेंट की कंडीशन अलग रहती है, हर एक पेशेंट का प्रेगनेंसी का टाइम अलग रहता है। तो ये पेशेंट की कंडीशन और पेशेंट की प्रेगनेंसी के टाइम पे देख करके डोज को डिसाइड किया जाता है। ऐसा नहीं है कि उसने ऐसे ले ली तो मैं भी ऐसे ले लूँ, उसका क्लियर हो गया तो मेरा भी क्लियर हो गया। हर एक पेशेंट का केस अलग-अलग रहता है।
तो जब भी ले तो एक बार तो ये ध्यान रखिए कि आपको अगर अनवांटेड प्रेगनेंसी हुई है तो अपने डॉक्टर से मिलना है, जैसे डॉक्टर कहे वैसे आपको आगे बढ़ना है, अपनी मर्जी से खुद डॉक्टर नहीं बनना है। तो आशा करती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से मैं क्लियर कर पाई हूँ आपको कि हमारी abortion pills की पांचों tablet लेना कितना ज़रूरी रहता है। मान लो अगर आप आधी अधूरी tablet लेते हैं तो अंदर बच्चादानी में कई सारे पार्टिकल्स बचने का चांस रहता है या इनकम्प्लीट एबॉर्शन होने का चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो इसीलिए आपको पांचों tablet खाना ज़रूरी है। बाकी अगर कोई समस्या रहे तो आप डॉक्टर से कंसल्ट करिए, जो भी आपके मन में डाउट है वो क्लियर कर लीजिए। धन्यवाद।